हेलो गाइज, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Principle of GPS. तो GPS किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है इसके बारे में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो GPS क्या होता है, हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया था, Global positioning system. तो GPS का जो प्रिंसिपल होता है वो मेनली सैटेलाइट बेस्ड होता है और नेविगेशन सिस्टम पे वर्क करता है। GPS is a satellite based navigation system. तो नेविगेशन सिस्टम क्या होता है कि एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन के बीच का जब डिस्टेंस मेजरमेंट करना रहता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेविगेशन सिस्टम। जैसे अभी हम रांची में हैं और पटना से दिल्ली के बीच का डिस्टेंस हमको पता करना है, तो है रांची में, लेकिन यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हम पता कर लिए रांची में ही रह करके कि पटना से दिल्ली के बीच का डिस्टेंस क्या है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं नेविगेशन सिस्टम। तो Principle of GPS भी इसी पे वर्क करता है। GPS is a satellite based navigation system, it uses a digital signal, और ये डिजिटल सिग्नल का यूज करता है। जैसे कोई भी डाटा रहता है तो Global positioning system में ये डिजिटल से ही डाटा को क्या करता है, कम्युनिकेट करता है। तो Principle of GPS इसी पे बेस्ड होता है, नेविगेशन सिस्टम पे। और GPS जो रहता है ये सैटेलाइट बेस्ड नेविगेशन सिस्टम है। तो डिटेल्स पे हम लोग देखते हैं कि लैंग्वेज में कि Principle of GPS क्या होता है। The flashing due to lightning during a stormy night can determine the distance between the flashing point and the position of the observer. तो इसका बेनिफिट क्या है और कैसे वर्क करता है कि अगर the flashing due to lightning during a stormy night, अगर हम लोग स्टॉर्मी नाइट आंधी तूफान वाला रात है और डिटरमाइन करना है डिस्टेंस किसके बीच के, flashing point and position of the observer. तो अगर यहाँ से हम लोग फ्लैशिंग कर रहे हैं और ऑब्जर्वर यहाँ पर है, अगर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दो किलोमीटर है, तो अगर यहाँ से यहाँ फ्लैशिंग नहीं भी हो रहा है, स्टॉर्मिंग नाइट है, स्टॉर्मिंग मीन्स आंधी तूफान वाला या धूलकण बहुत ज़्यादा एयर में, एयर के साथ विंड विंड हो रहा है, विंड ब्लोइंग हो रहा है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि ये आसानी से डिटरमाइन कर लेता है। The flashing due to lightning during a stormy night can determine the distance between the flashing point and the position of the observer. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नेविगेशन सिस्टम पे ये बेस्ड होता है, जो अभी हमने कुछ देर पहले डिस्कस किया कि नेविगेशन सिस्टम क्या होता है कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हम लोग आसानी से मेजर कर सकते हैं with the help of navigation system. तो Principle of GPS यही कहता है कि किस अगर जहाँ से हम लोग फ्लैशिंग कर रहे हैं और ऑब्जर्वर कहीं दूसरे पॉइंट पे, लेकिन जो नाइट है वो स्टॉर्मी नाइट है और हम लोग फिर भी ऑब्जर्वर के बीच का डिस्टेंस एंड फ्लैशिंग पॉइंट के बीच का डिस्टेंस आसानी से मेजर कर सकते हैं।
तो नेक्स्ट पॉइंट है the time interval between observing the flashing of light and hearing of its sound multiplied by the travelling speed of sound gives the required distance. कैसे, किस सिद्धांत पे, किस प्रिंसिपल्स पे ये निकाल सकता है? द टाइम इंटरवल, जो टाइम इंटरवल कितना टाइम लगा, जैसे यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस लगा और डिस्टेंस है और ये फ्लैशिंग पॉइंट से ऑब्जर्वर के पास जाने में कितना टाइम लगा और इसको मेजर करने में कितना टाइम लगा, तो अगर इसके बीच का जो और जाने में कितना टाइम लगेगा, अगर इसके बीच का हम लोग डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा, तो इसको अगर कैलकुलेट करना रहेगा टाइम इंटरवल को between observing and flashing of light, तो कैसे करेंगे? जो स्पीड का जो स्पीड, अगर हम लोग साउंड का जो स्पीड होता है उसके अकॉर्डिंग करेंगे तो इससे हम हमारा क्या होगा, टाइम इंटरवल निकल जाएगा between observer and flashing point. Sound का स्पीड कितना होता है? 330 मीटर पर सेकेंड, 330 मीटर पर सेकेंड। तो साउंड के अकॉर्डिंग ही उसका क्या होगा, flashing point and observing point के बीच का डिस्टेंस और टाइम इंटरवल निकल जाएगा। तो वही बोल रहा है यहाँ पर, the time interval between observing the flashing of light and hearing of its sound multiplied by the travelling speed of sound gives the required distance. और अगर डिस्टेंस निकालना है तो जो साउंड का, साउंड का स्पीड होता है और फ्लैशिंग लाइट और हियरिंग को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे उससे ट्रेवलिंग स्पीड से, तो निकल जाएगा क्या, रिक्वायर्ड डिस्टेंस, जो डिस्टेंस हम लोगों को मेजर करना है। तो ये इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है GPS system. तो नेक्स्ट है हमारा the GPS system functions following the same principle to determine the exact position. The distance is measured by the transit time between the GPS satellite to the point of observation multiplied by the velocity of transmission, that is velocity of light. क्या कहता है, the GPS system function following the same principle, और जिस GPS system same principle पे वर्क करता है, फंक्शन करता है, क्या करने के लिए, to determine the exact position. अगर किसी भी जैसे earth surface, global positioning system क्या होता है कि अर्थ सरफेस पे आपका पोजीशन क्या है, जिस पोजीशन के बारे में आपको जानना है कि जैसे कोई व्हीकल्स है और उसका ऑनर कहीं दूसरे जगह और व्हीकल्स कहाँ पर चल रहा है, तो वो उसका पोजीशंस घर बैठे ही सैटेलाइट से पता कर लेता है, GPS से पता कर लेता है। तो to determine the exact position the distance is measured by the transit time. जो ट्रांजिट टाइम है उसके एंड एंड डिस्टेंस जो रहता है तो between the GPS satellite to the point of observation. तो यहाँ पर है हमारा सैटेलाइट और यहाँ पर है जो ऑब्जर्वर है और व्हीकल्स यहाँ पर है। तो ये सारा क्या करता है, ऑब्जर्वर को पता चल जाता है किससे, GPS system से। हाँ, और अगर इसके बारे में पता करना है कि वो कितना वेलोसिटी से, कितना स्पीड से व्हीकल्स चला रहा है, तो वो इसी सिस्टम से पता चल जाएगा GPS system से कि वो कितना स्पीड में वो व्हीकल्स दौड़ रहा है, जो ड्राइव कर रहा है ड्राइवर कितना स्पीड से ड्राइव कर रहा है। तो इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड है हमारा Global positioning system. तो उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा कि प्रिंसिपल ऑफ GPS क्या होता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।